Hello friends, hope you are doing well. आप लोग अच्छा कर रहे होंगे। आपकी UPSC की तैयारी कैसी चल रही है आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं। और UPPSC का जैसे कि नोटिफिकेशन आ गया है, आप लोगों ने देखा ही होगा, और फॉर्म फिलअप करने का आपने देख लिया होगा मेरा वीडियो। जिन्होंने नहीं देखा है वहाँ साइड में आप देख सकते हैं, सजेशंस में आ रहा है, यहाँ पर इसी तरीके से साइड में दिखाई दे रहा होगा, उसमें जाके आप देख लें और उसमें आपको ऑप्शन मिल जाएगा मेरी वीडियो का, और वीडियो के एंड में भी आपको इसका ऑप्शन मिल जाएगा कि कहाँ फुल लाइव वीडियो है फॉर्म भरने की, तो प्लीज़ उसे देख लें। और जिनको उससे भी ना समझ में आए वो प्लीज़ कमेंट करें, मैं उनको ज़रूर समझाऊंगा और उनकी प्रॉब्लम रिजॉल्व करने की कोशिश करूँगा। ठीक है फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने देखा कि काफ़ी लोगों ने मेरे से एक सवाल पूछा, काफ़ी बच्चों का एक सवाल आया कि how to prepare UPSC after tenth. काफ़ी 10th के बच्चों का सवाल आया, उनके पेरेंट्स का आया कि 10th के बाद ऐसा क्या करें जिससे बच्चा हमारा UPSC स्टेट PCS के लिए तैयार हो सके, CIVIL SERVICES के लिए। और फिर इसके बाद काफ़ी उन्हें 12th के बाद भी पूछा, तो 12th का डिस्कशन हम बाद में करेंगे, दूसरे टॉपिक में करेंगे। अभी हम 12th के बारे में जानते हैं कि 12th के बाद कैसे, 10th के बाद कैसे तैयारी करी जाए। देखिए 10th के बाद देखिए सब्जेक्ट का क्लासिफिकेशन आता है सीबीएसई बोर्ड में, इससे पहले नहीं आता। तो देखिए सबसे पहले बड़ी जानने के बाद क्या है ना कि पहले आपका मोटिव जान लेना आपको ज़रूरी है कि आपका मोटिव क्या है। मोटिव आपको पता रहेगा तब जाके आप UPSC को क्रैक करने के बारे में सोचें। जैसे फोर्सफुली ना हो, देखिए पेरेंट्स क्या होता है, मैं पेरेंट्स को भी ये बताना चाहूँगा कि वो फोर्सफुल ना करें। फोर्सफुली अगर करेंगे तो UPSC नहीं क्रैक कर सकते, ठीक है। फोर्सफुली कभी भी ना करें, ठीक है। सो हमें एक चीज़ का ध्यान रखना है कि ये UPSC को इस तरीके से लेना है कि हमारा मन है तभी हम करेंगे, ठीक है। तो हम आगे जानते हैं कि क्या करा जाए। तो सब्जेक्ट क्लासिफिकेशन आता है, तो सब्जेक्ट क्लासिफिकेशन में देखिए हर सब्जेक्ट अच्छा होता है, हर सब्जेक्ट की इंपॉर्टेंस होती है। देखिए मैं ये नहीं कहूँगा कि साइंस बैकग्राउंड का बच्चा नहीं क्रैक कर पाएगा UPSC और आर्ट बैकग्राउंड का कर पाएगा, ये ज़रूरी नहीं है कि बैकग्राउंड मैटर करता है। मैटर ये करता है कि आप कितने ऑनेस्ट हैं अपने करियर के प्रति। तो honesty is one of the important thing, और आप अपने तैयारी में कितनी ऑनेस्टी बरत रहे हैं ये भी बहुत ज़रूरी है, ठीक है। सो, इसके आगे ये जानना ज़रूरी है कि यहाँ सब्जेक्ट सिलेक्शन, सपोज करिए आपने ईजी कैसे बनाया जाए। हम यहाँ जानने को आ रहे हैं कि 10th के बाद CIVIL SERVICES को ईजी कैसे बनाया जाए कि ग्रेजुएशन के बाद हमें अपने 2 या 3 साल ना वेस्ट करने पड़े, तो हम उसे ईजी कैसे बनाया जाए। तो ईजी ऐसे बनाया जाए कि हमें UPSC में कुछ कोर सब्जेक्ट्स होते हैं, तो उन कोर सब्जेक्ट को आप ध्यान में रखें, तैयारी कर सकते हैं। जैसे कोर सब्जेक्ट्स होते हैं, आप पूछेंगे कोर सब्जेक्ट कैसे होते हैं, तो 10th के बाद आप कुछ सब्जेक्ट का क्लासिफिकेशन करें, जैसे जियोग्राफी। जियोग्राफी ये आपका जो सब्जेक्ट है ये हर UPSC का पेपर भी है और इम्पॉर्टेंट इलेवेंथ और ट्वेल्थ की ज्योग्राफी ऑलरेडी इंपॉर्टेंट है UPSC प्रिपरेशन के लिए, CIVIL SERVICES के प्रिपरेशन के लिए ज्योग्राफी। इसके बाद इंडियन पॉलिटी, जो राजनीति शास्त्र भी कहा जाता है इलेवेंथ में, तो आप इसे देख लेंगे इंडियन पॉलिटी, ठीक है। इंडियन पॉलिटी के बाद आप हिस्ट्री इज द सब्जेक्ट, इसमें आपको वर्ल्ड और इंडियन हिस्ट्री दोनों ही दे रखा होगा उसमें, सो आप दोनों को देख लेंगे, वर्ल्ड और इंडियन दोनों को, ठीक है। और ये इलेवन ट्वेल्थ में दोनों है, ये मैं अलग से नहीं बता रहा हूँ, ये इलेवंथ और ट्वेल्थ के ही सब्जेक्ट बता रहा हूँ, जो आपको प्रिपेयर कर डालेगा मेंटली और फिजिकली कि आप तैयारी कर पाएँ आगे, ठीक है। और ये ऑलमोस्ट आपका फिफ्टी परसेंट सिलेबस कंप्लीट करता है इलेवंथ और ट्वेल्थ के कोर्स बुक, ठीक है। सो ये सब्जेक्ट तीन तो ये हो गए। इसके बाद इकोनॉमिक्स, ठीक है, इकोनॉमिक्स is a important subject, ये आपको इकोनॉमिक्स जो ट्वेल्थ में है वो कंप्लीट कर देगा। और देखिए एक कुछ कंपलसरी सब्जेक्ट होते हैं जैसे हिंदी और इंग्लिश, ये कंपलसरी है, आपने मतलब ट्वेल्थ में कंपलसरी, इलेवन ट्वेल्थ में कंपलसरी होता है, इनमें से ये सब्जेक्ट पढ़ना ही पड़ता है, शायद कुछ बोर्ड्स में अलग सब्जेक्ट है, तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो आपने इन सब्जेक्ट्स को तो पढ़ना ही पढ़ना है। देखिए ये सब्जेक्ट है जो आपको ध्यान लेते हुए चलना है। अब इसके बाद आप ये सोचिए कि इसको पढ़ना किस तरीके से है। पढ़ने की अप्रोच थोड़ी सी डिफिकल्ट होगी, देखिए थोड़ी सी चेंज होगी, और कुछ नहीं करना कि इतनी ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाए या कुछ हो जाए। तो देखिए पढ़ने के अप्रोच में आपको एक चीज़ ध्यान रखना है कि क्यों है, जो सवाल है वाई, पहले तो व्हाट होना चाहिए, फिर वाई होना चाहिए, ठीक है, क्यों, क्या है और क्यों है, ठीक है, और किस लिए है, ठीक है, किस लिए है, ठीक है, इन तीनों चीज़ों से आपको आंसर बन जाएगा, ठीक है। और इसका यूज क्या है, वेयर, वेयर मतलब क्या है, क्यों है और कहाँ इसका यूज है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको जाननी है। ये जब आप इस तरीके से पढ़ेंगे, इस ट्रिपल डब्ल्यू वाली अप्रोच को पकड़ेंगे, तो आप ऑब्वियसली UPSC के लिए फुल्ली प्रिपेयर रहेंगे। आपको बस कुछ नहीं करना, ग्रेजुएशन किन्हीं भी इन सब्जेक्टों से लेके आप ग्रेजुएशन कर सकते हैं। और ग्रेजुएशन करने के बाद जो ग्रेजुएशन करें आप, सपोज करिए ग्रेजुएशन कर रहे हैं, इन्हीं कोर सब्जेक्ट्स में से आप क्या करिए, किसी भी एक सब्जेक्ट को आप अपना ऑप्शनल के लिए बना के उससे ग्रेजुएशन कर लें, और ग्रेजुएशन बाय द इंटरेस्ट, जो इसमें आपका इंटरेस्ट हो उसे लेके आप ग्रेजुएशन कर लें। और होपफुली जब आप अपना ग्रेजुएशन करेंगे वो आपका ऑप्शनल एक तरीके से तैयार हो जाएगा। और ग्रेजुएशन करने के जस्ट बाद ही जब आप फॉर्म फिलअप करेंगे तो आपका फर्स्ट अटेम्प्ट में आप UPSC क्लियरफाई कर जाएंगे, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, किसी कोचिंग की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। थोड़े बहुत डाउट सबके होते हैं, कुछ मटेरियल्स चाहिए होते हैं जो कि आपको पढ़ना होता है। सोलो कोई कोई कोचिंग नहीं पढ़ा सकता, सोलो आप ही को पढ़ना होता है उस चीज़ को। तो आप क्या करेंगे, उस टॉप कुछ मटेरियल्स पे ध्यान देंगे। 12th के बाद के कुछ वीडियोस होती हैं जो मैं डाल रहा हूँ, उसे आप देखेंगे 12th के बाद के कि उसमें क्या एडिशनल मटेरियल की ज़रूरत पड़ती है, तो आप उस तरीके से प्रिपेयर कर लेंगे, ठीक है। सो, और जिनको ये नहीं समझ में आया या इसके अलावा भी डाउट है कि 10th के बाद क्या करना है, तो वो मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। जिसको कोई प्रॉब्लम आए या और या कुछ और भी पूछना हो, कोई और भी डाउट हो, तो प्लीज़ नीचे कमेंट करें। और मेरी मेल आईडी भी है, उस पर मेल भी कर सकते हैं आप लोग, ठीक है। और मुझे ज़रूर बताएं कि इसमें क्या सही है क्या गलत है, जो आपको सही लगा वो सही ज़रूर बताएं। और please and at the last मैं यही ज़रूर बोलूँगा कि please subscribe my channel. Thank you.